Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की इस remedy में सल्फर है जो कि बालों को ग्रोथ को प्रमोट करता है और ये remedy हमारे सिर में ब्लड फ्लो को इंक्रीज करती है। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं, पतले हो रहे हैं, बहुत ही ज्यादा बेजान हो रहे हैं, कलर लगाने की वजह से आपके बालों में ड्राइनेस हो गया है, बाल टूट रहे हैं, मौसम कुछ भी है, बाल जरूरत से ज्यादा झड़ते हैं, हमारे सिर में कम और कोम्ब या ब्रशेस में ज्यादा दिखते हैं। दूसरी चीज, अगर आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, आपके बाल बहुत ज्यादा इची स्कैल्प है आपके बालों की और हमेशा फ्लेकी फ्लेकी डैंड्रफ है, या फिर आपको ganjapan की शिकायत हो रही है, ये किसी भी उम्र में हो जाती है, मेल या फीमेल दोनों को हो जाती है। तो अपने बालों को हेल्दी, बाउंसी, स्ट्रॉन्ग करने के लिए एक ऐसा आज नुस्खा आपके साथ शेयर कर रही हूं जिसमें बहुत हाई अमाउंट में सल्फर है और ये हमारे बालों की ग्रोथ को प्रमोट करेगा और न्यू सेल्स बनाने में मदद करेगा। तो चलो देखते हैं इसको बनाना कैसे है। आपको बेसिकली दो चीजों की जरूरत है। एक छोटा सा प्याज लिया है और एक इतना टुकड़ा अदरक का लिया है। ये दोनों ही चीजें हमारे बालों की health, growth, blood circulation, blood flow के लिए बहुत अच्छी हैं। दोनों चीजों को मैंने इस तरह से कद्दूकस कर लिया है क्योंकि मुझे इसका जूस चाहिए। एक और चीज बताती हूँ, आप कभी भी अपने बालों में प्याज का जूस डायरेक्टली ना लगाएं, उससे कुछ लोगों को इरिटेशन होती है। तो मैं आपके साथ एक serum शेयर कर रही हूँ। आप अनियन serum बोल सकते हो, अनियन ऑयल बोल सकते हो या जिंजर अनियन serum भी उसे कह सकते हैं, hair बूस्टिंग serum कह सकते हैं। दोनों चीजों को इस तरह से कद्दूकस करने के बाद इसको हम एक साथ पकड़कर निचोड़ लेंगे और इसका जूस निकाल लेंगे। और भी जूस निकालने के मेथड्स हैं, आप इसको छलनी की मदद से निकाल सकते हो, नहीं तो सारा का सारा एक ही बार में किसी पतले से हैंकी में डाल के, कॉटन के कपड़े में डाल के अच्छे से निचोड़ के भी आप जूस निकाल सकते हो। लेकिन इस तरह निचोड़ने से अगर आप निकालते हो ना तो जूस पूरी तरह से और अच्छे से निकल जाता है। तो आप इसको किसी भी तरह से, किसी भी मेथड से निकालिए, लेकिन अनियन और जिंजर का हमें बेसिकली जूस चाहिए। ये जूस, ये, अ, जो एक्चुअल इंग्रेडिएंट है ये बहुत अच्छा है और खासकर जो लाल लाल प्याज आते हैं वो सल्फर रिच होते हैं। तो अब ये इस तरह से निकल गया, इसको मैंने छान लिया अगर बीच में कुछ पार्टिकल्स थे प्याज के तो। अब मेरी एक ये बेसिक इंग्रेडिएंट मिल गया है मुझे जो कि बहुत अच्छा है बालों की हेल्थ के लिए, ग्रोथ के लिए और ब्लड फ्लो को बढ़ाने के लिए। अब इसमें मैं कुछ ऑयल्स ऐड करूंगी और ये ऑयल भी हमें हमारे घर में आसानी से मिल जाएंगे। देखिए, अगर आप अपने बालों में अनियन जूस को लगाते हैं तो उसमें सल्फर बढ़ता है और उसको अगर आप जिंजर जूस के साथ मिला के लगाते हैं तो उसमें बालों को कंडीशनिंग मिलती है, डैंड्रफ खत्म होता है, इची स्कैल्प खत्म होती है। मैंने डाला है इसमें थोड़ा सा दो चम्मच के करीब आप देख रहे होंगे coconut oil. इसके साथ मैं इसमें ऐड करूंगी कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल, ये इस तरह का कैस्टर ऑयल यानी अरंडी का तेल, ये आपको नॉर्मल मेडिकल शॉप पे मिल जाएगा, बट ये खादी का है और मैंने इसे अमेज़न से मंगवाया है। और मैं इसे भरकर दो चम्मच डाल रही हूँ। कैस्टर ऑयल बहुत थिक होता है, hair growth को प्रमोट करता है, लेकिन इसको आप डायरेक्टली नहीं लगा सकते, इसलिए हम इसको सिरम्स वगैरह में मिक्स करते हैं और थिक होने की वजह से serum भी बहुत थिक हो गया है। तो मैंने इसमें coconut oil और ऐड किया है। आप देख सकते हो कि अभी भी serum की कंसिस्टेंसी बहुत पतली नहीं हुई है। एक ऑयल से बहुत बेहतरीन ये बन चुका है। ये आपका जिंजर ऑयल है, ये आपका अनियन हेयर ऑयल है। ये hair growth को बूस्ट करने के लिए, कोलेजन को इम्प्रूव करने के लिए, ब्लड फ्लो को बढ़ाने के लिए आपका एक serum है, एक टॉनिक है बालों के लिए। तो अब बात करते हैं कि जो मैंने दो बेसिक इंग्रेडिएंट यूज किए थे वो हमारे बालों के लिए क्या करता है। प्याज हमारे बालों के सेल्स बनाता है, नए सेल आने की वजह से बालों की जो ग्रोथ है, जो रुक गई है, जो ganjapan की शिकायत है, वो खत्म होती है, बाल झड़ना बंद होते हैं। और अगर मैं अदरक के जूस की बात करूं तो अदरक ड्राइनेस को खत्म करता है बालों से। और अगर अदरक के जूस को सल्फर के साथ यानी प्याज के साथ मिक्स करके लगाया जाता है तो hair growth को प्रमोट करता है। एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी होती है अदरक के जूस में जो कि डैंड्रफ को खत्म करती है। तो ये आप एक remedy बनाकर दोनों ऑयल को मिक्स करके एक बॉटल में भरकर रख लो। जब आपको लगाना है, शैम्पू करने से आधा से एक घंटा अपने बालों पे इसको लगाइए। जब आपको लगाना है फ्रेश दोनों चीजों को जूस निकालो और उस ऑयल में जितनी क्वांटिटी आपको चाहिए वो ऑयल निकालो और उसमें जूस ऐड करके अपने बालों पे लगा लो। जो मैंने अभी बनाया है ये क्वांटिटी इतनी है कि ये दो बार यूज हो जाएगा, तो आप एक हफ्ते में दो बार इसको अप्लाई करें। आप एक हफ्ते के लिए इसको बनाकर स्टोर करके रख सकते हो, लेकिन अगर आप मेरी माने तो आप इसको फ्रेश बनाएं। हाँ, दोनों ऑयल्स को मिक्स करके आप रख सकते हो, लेकिन अनियन का जूस और जिंजर का जूस आप इसमें फ्रेश मिलाएं। इससे आपके बालों का झड़ना, टूटना, डैंड्रफ, इची स्कैल्प, बालों का पत्ता होना, ganjapan की शिकायत है, उससे आपको आजादी मिलेगी। एक बेस्ट home remedy है जिसमें सल्फर है, जिसमें ब्लड फ्लो को इम्प्रूव करने की ताकत है। ट्राई करो, अच्छी remedy है, आपको नुकसान नहीं देगी। एक घंटा लगाइए, नॉर्मल पानी, नॉर्मल शैम्पू से अपने बालों को धो लीजिए। हफ्ते में दो बार करके देखिए। चलिए फिर मिलती हूँ, बाय बाय।